हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम अमित है और आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं लेते हैं आज का सवाल जो हमें भेजा है संजय जी ने और वो पूछते हैं हाय अमित सबसे बहले तो थैंक्यू वेरी मच फॉर सच अनॉलेजबल वीडियो एंड टू यूर एफर्ट्स मैं मार्केट में नया हूं और आपकी वीडियो से सीख रहा हूं मैंने आपकी सारी वीडियो देख ली है मुझे स्पेशल आपकी स्टॉप लॉस वाली दोनों वी वीडियो बनाकर समझाइए है संजय थैंक्यू फाद इंट्रेस्टिंग फ्वेशन चलो दोस्तो सबसे बिले तो हम कुछ स्पेशल इवेंट्स को डिसकेस करते हैं जो जब ही आप देखो तो समझ जाओ कि यार अभी मुझे ट्रेड से बहार निकलना चाहिए दोस्तों इस से आपके लॉसेस तो कम होते ही होते हैं पर उसके साथ साथ नाचरली आपके प्रॉफिट्स भी बढ़ने लगेंगे बैक टू बैक लगादार प्रॉफिट के लिए यह बहुत इंपॉर्टन्ट है इसके बाद हम कुछ अपने ट्रेड्स की अनलेसिस को भी देखेंगे दो पड़े कुछ भी हो पर अपना स्टॉप लॉस वहाँ पर होना चाहिए जहां से हमें तुरंत पता चले कि हमारा ट्रेड अप गलत जा चुका है दोस्तो स्टॉप लॉस प्लेस्मेंट एक बहुत ही सेंसिबल एरिया होता है इस लेवल के बाद हम ट्रेड से बाहर निकल आत है चलो मान लेते हैं कि हमने कोई क्रॉस ओवर या तो कैंडल स्टिक पैटन से एक ट्रेड ले लिया है तो यहां हमें अंदाजा बिल्कुल हो जाता है कि कौन से लेवल तक ही अपना ट्रेड वालिड है हमें पता है कि इसके नीचे अगर प्राइज गई तो हमारा ट्रेड वालिड नहीं है क्योंकि जो रीजन से हमने ट्रेड ले लिया है वो खुद ही अभी इन्वालिड हो गया है अफकोर्स हम यह भी जानते हैं कि स्टॉप लॉस अपने एंट्री लेवल के नस्दिक भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़दा दूर भी नहीं होनी चाहिए क्य 270 से ज़्यादा होते हैं तो दोस्तों परसली मेरे ख्याल से हमें प्राइयस को अपने स्टाप लन को हिटte करी देना चाहिए और उस से पहले हमें अपने ट्रेड को क्लोज नहीं करना चाहिए क्यूंकि हमें प्राइस को थोड़ी जगा देनी चाहिए ताकि वो एड़ेस हो पाए उसे थोड़ी रूम मिले उसे अपने आप से ही decide कर लेना चाहिए कि उसे कहां पर जाना है चलो अब हम कुछ exception को देखते हैं कि जहां हो सकता है कि हमें trade से बहार निकलना पड़े वो भी price top loss को hit करने से पहले ही करने के कुछ time बाद भी आप देख रहे हो कि price अभी तक अपने entry level के आसपास ही है वो तो एकदम से stop loss की तरफ भी नहीं है और ना ही वो target की तरफ है मान लो जैसे वो कबसे बेजान होके बस एक ही जगा पे रुकी हुई है हमने expect किया था कि price जब इस entry level को cross करेगी वो directly उपर चूट होनी चाहिए अभी जैसे मान लो मैंने एक candlestick breakout trade लिया है बात तो सच है कि trade लेने के पीछे obviously यही मेरा reason है तो breakout के बाद मिलने वाला momentum तो छोड़ी दो price तो जगा से hill भी नहीं रही है तो दोसो यहां हमे smartly समझ जाना है कि trade लेने का अपना reason तो अभी valid नहीं रहा है दोसो cricket जैसे ही market में भी timing के अपनी एक अलग जगा होती है गंटे दो गंटे तक का समय काफी enough है कि price उपर निकल जाए पर अगर वो वैसे नहीं जा रही है तो समझ जाना कि यार कुछ तो कड़बड है buying pressure जो हमें मिलना चाहिए था वो तो है ही नहीं और यह possible है कि यहां पर buyers के ना होने से शायद sellers आ जाए और वो लोग price को नीचे ढखेल दे तो दोस्तों यह risk उठाने से अच्छा यह एक better decision होगा कि safely हम trade से बहार निकल आए फिर अपने दूसरे नंबर पर है indicator filter अभी मान लो हमने RSI की मदद से trade लिया है पर उपर जाने के बजाए RSI दुबारा से 20 के level को मतलब उसके oversold level को hit कर रही है दोस्तों यह भी एक तरह से हमारे लिए signal है कि हम trade से बहार निकल आए क्योंकि अभी price में उतनी enough strength नहीं है नहीं तो वो अब तक उपर निकल चुकी होती पर वैसा अभी है नहीं तो यह आपका एक reason हो सकता है कि आप trade से बहार निकल आजाओ चलो दोस्तों हम और एक example लेते हैं मान लो आपने एक breakout trade ले लिया है आपको लगा है कि price ने resistance को तोड़ना एक अच्छा indication है और यह आपका basic reason है कि आपने वो trade ले लिया है पर एक दो घंटे के बाद price अगर उपर नहीं जा रही है बलकि वो वापस resistance को hit कर रही है तो यह भी हमारे लिए एक signal होगा जो हमें indicate कर रहा है कि भाई बेटर होगा अगर हम trade से बहार निकल आए फिर अगे नमबर तीन पर है condition change मान दो अपने एक swing trade ले लिया है और अपने stock के लिए अभी एक surprise पर bad news निकल आई है या तो उस company के खराब results निकल कर आए है या तो हो सकता है कि खराब global news निकल कर आई है और अपने Indian chairs नीचे गिरना शुरू हुए है reason भले जो भी हो दोस्तो हमारे stock की price अगर भारी मात्रा में नीचे गिर रही है तो दोस्तो यहां भी यही better decision होगा कि हम trade से बखार निकल आए येस हो सकता है आप थोड़े बहुत profit में या तो loss में भी हो पर ऐसे time पर trade से बखार निकलना ही most of the time सही साबित होता है तो दोस्तो दस में से 9 बात मेरे ख्याल से तो हमें अपने trade को hold करना ही चाहिए पर ये कुछ ऐसी ideas है जो हमें अपने trading plan में add करने ही होंगी और हमें ये decide करना होगा कि you know what जब भी मैं ये special events को देखूंगा अपने rules को bend करते हुए मैं trade से बाहर निकल आऊंगा तो दोस्तो ये थी मेरी ideas मुझे पता है कि market में बहुत सारे smart traders मौझूद है आप मुझे नीचे comment करके बताए कि ऐसी कौन सी events है कि वो time पर आप अपने trade से stop loss हिट होने से पहले ही बाहर निकल आते हो या तो उससे भी best आप मुझे आपकी राय, doubts, ideas, suggestions आप मुझे directly email भी कर सकते हो मेरे email ideas आपको नीचे description box में मिल जाएंगे चलो दोस्तो बाते तो बहुत होई अभी ज़र हम आगे बढ़ते हैं और अपने trade की analysis को देखते हैं और एक बात दोस्तो अगर आपने channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो पहले ज़रा फटा-फट subscribe करके bell icon को click कर दीजिए ताकि इन वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिल जाए और trading के इस challenging journey में आप और मैं एक साथ आगे बढ़ते चले हाँ लेकिन अगर आप यहाँ पहली बार आए हो तो यह मैं चाहता हूँ कि आगे बढ़ने से पहले आप मेरी ये वाली दो वीडियोस पहले जरूर देख लेना ताकि बाकी बचेवी वीडियो भी आपको बहुत अच्छे समझा जाए इन वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी ताकि मुविंग आवरेज, स्टोकास्टिक, सपोर्ट एंड रेजिस्टन्स इंजिया से इंडिकेटर के साथ आप भी बहुत अच्छे से वाकिब हो जाओ पहले तो हम एक स्विंग ट्रेडिंग का ट्रेड देखेंगे और फिर उसके बाद इंट्राडे का ओके ये जो चार्ड आप देख रहे हो वो है अपुल ऑस्पिडल का आर्ले चार्ड देखो प्राइज ने यहां से उसके 100 वाले सिंपल मोविंग अवरेज के उपर डिसाइसेवली जम किया है फिर प्राइज तीन चार दिनों तक उसके उपर ही ट्रेड कर रही है इस दोरान प्राइज को हम सिर्फ देखेंगे हमें यह बिलकुल पता है कि अभी प्राइज अप्ट्रेंड में है पर हमें यहां कहीं भी बाइज करने की कोई जलबाजी नहीं करनी है बलकि हमें प्राइज में पुल बैक का वेट करना है दोस्तो पुल बैक का सीधा मतलब होता है प्राइज में एक हलकी से गिरावट दोस्तो हम स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं तो हमें ये बहुत अच्छे समझना होगा कि ये पूरा पेशन्स का गेम है ये चार्ट पे सही स्पॉट सेलेक करने का गेम है पुल बैक में हमारा इंतजार तभी खतम हो जाएगा जब ये अपना दूसरा इंडिकेटर जो है स्टोकास्टिक वो उसके ओवर सोल्ड रिजन में मतलब उसके 20 के लेल पर या तो उसकी करीब आजाए यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्राइज निचे आई और उसके साथ साथ ये ओसिलेटर भी ओवर सोल हो गया है ये हमारे लिए काफी इंडिकेशन है पर बाय करने के लिए सिर्फ इतना काफी नहीं है हमें कुछ और सपोर्ट की भी जोरूत होगी तो हम क्या करेंगे कि जब भी प्राइज यहां से नीचे गिर रही होगी तो हम यहाँ पर एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर देंगे देखो बहुत सिंपल है मैंने यहाँ पर इन कुछ लोज को जॉइन कर दिया है और इस लाइन को हम कहते हैं ट्रेंड लाइन दोस्तों टेक्निकल अनालिसिस में यह एक बहुत ही जबर्दस सपोर्ट माना जाता है इसके साथ साथ आप देख सकते हो कि प्राइज को उसके पचास वाले सिंपल मुविंग अवरेज का भी सपोर्ट है मतलब प्राइज उसे तोड़ कर नीचे नहीं जा रही है इस शॉट दोस्तों हमें कभी भी कोई एक इंडिकेटर के भरोसे कभी अपने ट्रेट्स को लेने ही नहीं है बलकि अलग-अलग इंडिकेटर को हमें कमबाइन करना होगा जो आगे आने वाले बड़े और स्ट्रॉंग मुग के लिए फ्यूल का काम करते हैं तो दोस्तों अपने पाच में से चार इंडिकेटर तो बिलकुल यहीं पर मौझूद है तो यह बन जाता है अपना हाइप प्रोबाबिलेटी सेट अप सी हमारी एंट्री होगी यहां एक्जैक्ट लिस लेवल पर और हमारा स्टॉप लॉस होगा इस लेवल के थोड़ा नीचे यहां मेरी रिस्क है अल्मूस्ट तीस उर्पया पर शेयर अगर आपने मेरी रिस्क रिवार्ड वाली वीडियो भी देख ली है तो आप यह अच्छे से जानते होंगे कि हमें इतने प्रेशन्स के बाद हम यह वाली मूं को उसके एंटक कैसे चेस कर पाते हैं देखो बस कुछ कैंडल्स में ही मेरे टार्गेट भी हिट हो गये हैं 30 रुपय के बदले में 60 रुपय का मुनाफ़ा वो भी सिर्फ दो ही दिन में अमेजिंग राइट चलो अब हम अपने दूसरे इंट्राडे ट्रेड की तरह बढ़ते हैं यह जो चार्ट आप देख रहे हो वह एक मेटल सेक्टर से और यह आप उसका आरली चार्ट देख रहे हो दोस्तों अगर आप मुझे इस चैनल पर फॉलो कर रहे हो तो फिर देख कर रही है तो हमें यह बिल्कुल पता है कि आप nou ट्रेंट चल रहा है पर हमें यहाँ भी शाट करने की कोई भी जलबाजी नहीं करनी है हमें एक रैली का वेट करना है अब ब्ल्बाक होता है डाउं़ ट्रेंड में उपर जाने वाली मूगो को टेकनीकल लैंगवेज में कह प्राइज उपर आई और स्टोकास्टिक भी 80 पर है फिर अगर हम इनकुछ हाइज को जॉइन कर देंगे तो इस प्रकार से हमें ट्रेंड लाइन भी ड्रॉप कर सकते हैं जो डाउन ट्रेंड में प्राइज के उपर के साइड होगी फिर प्राइज को उसके 50 फारे मुविंग जाने के चांसे काफी जादा हैं चलो अब जर हम इसके दूसरे दिन के पाच मिनिट के चार्ट को देखते हैं देखो कुछ यहाँ पर मार्केट उपन हुआ है एज हुजवल हम कुछ टाइम तक सिर्फ वेट करेंगे इस दौराथ हमने अपने रेंज हाए और रेंज लो को नोट डॉंग कर दिया है फिर जैसे ही प्राइज रेंज लो को दीचे के साइड ब्रेक कर देगी exactly वहीं पर हमारी entry होगी बिलकुल यहाँ पर मैं लखी था प्राइज ने भी जादा वेट नहीं करवाया बस कुछ थोड़े अपन डाउंस के बाद प्राइज ने मेरे सारे टारगेट को बेट कर दिया अमेजिंग रैट दोस्तों यह तो आप ही कर सकते हो यह लाइन्स इंडिकेटर इन जैसे चीजों को जैसे ही हम कंबाइन करके एक जगा पर सर्च करना चालू कर देते हैं मार्केट से अपना सॉलिड बाइंग जोन में ट्रेड करना चालू हो ज देखी फिर जैसे ही ट्रेंड कंट्यूरेशन की फॉर्स साइन हमने देखी हमने वो ट्रेड ले लिया एंड ओब्यूसली डिसिप्लिन के साथ सही टाइम पर हमने अपना प्रॉफिट भी बुक कर लिया दोस्तों हमारा काम बस इन सेटप्स को बनते हुए पहचा अने का हो लेकिन अगर आप वो रोज रोज नहीं कर पा रहे हो तो फिर आपके लिए मेरी सौर पैवली एक चोटी सी सर्विस है आप उसका फायदा उठा सकते हो इसमें आपको मेरी स्विंग ट्रेडिंग और इंट्राडे ट्रेडिंग की वास्ट लिस्ट मिल जाएगी और उसके सा साथ आपको मेरी इंट्राडे की अपडेट्स भी मिलते रहेंगे तो चलो दोस्तों आज के लिए बस यहीं रुख जाता हूं मिलता है कल मार्केट मेहीं तब तक के लिए गुडबाई टेक केर एड हैपी ट्रेडिंग